gf है आपकी, प्लीज़ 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 रिप्लाई। क्या हम सात मंथ में नीट क्लियर कर सकते? I have a crush on you, this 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 one this one and this, और भी बहुत सारे हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? तो यार लास्ट पोस्ट में मैंने तुमसे बोला था कि कुछ क्वेश्चंस पूछो जिनके तुम चाहते हो कि मैं आंसर करूं, तो कुछ क्वेश्चंस पूछे तुम लोगों ने, आज हम उन्हीं के आंसर करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है शहबाज नाइक का। We are being taught rationalized syllabus of NCERT at coaching center, but the exam body has not yet revealed the syllabus for NEET 24. Worried about what to follow, comment on this. तो यार रैशनलाइज्ड सिलेबस जिन लोगों को नहीं पता है, कुछ चेंजेस किए गए हैं एनसीईआरटी में, कुछ चैप्टर्स को हटाया गया है। अब अगर तुम्हारी कोचिंग में वो सिलेबस फॉलो कर रहे हो तुम लोग, तो दिक्कत यह है कि नीट 24 का सिलेबस एनसीईआरटी ने नहीं बताया है कि जो चैप्टर्स हट गए हैं उनसे भी पेपर आएगा या नहीं आएगा। ऐसे में क्या करें? देखो मेरी एडवाइस रहेगी कि यार सिलेबस तो तुम पूरा पढ़ लो, जो चैप्टर्स हटाए हैं वो भी तुम कर लो, फिर बाद में इनकेस एनटीए बोलता है कि वो चैप्टर्स नहीं आएंगे तो ठीक है ना, कोई एक्स्ट्रा एफर्ट तो नहीं लगेगा ना तुम्हें उनको बोलने में, खुद ही भूल जाओगे। और अगर तुमने नहीं पढ़ा, एनटीए ने कहा कि वो आएगा, तो, तो दिक्कत है ना। To be on the safer side वो चैप्टर्स लेकर चलो। इवन मैंने जब ह्यूमन फिजियोलॉजी स्टार्ट किया अपने चैनल पे तो डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन मैंने पढ़ाया, ऑल्दो वो रैशनलाइज्ड सिलेबस से हट चुका है, बट वो चीज़ें पढ़ो, उनको स्किप मत करो, ठीक है। नेक्स्ट वन का क्वेश्चन तो नहीं है, it is I have a crush on you. Thank you Sania Lone.
Raja ji.
Next question है Park, how did you prepare for your FTs during 11th and 12th, what was your approach step by step? FTs fortnightly test होते हैं जो आपकी भी कोचिंग में होते होंगे, हर दो हफ्ते बाद से तीन दिन में मेरा एफटी है। तो सबसे पहला फोकस मेरा होता था फिजिक्स और केमिस्ट्री पर। I have to solve maximum number of questions, provided कि मेरे कंसेप्ट क्लियर है, नहीं है तो पहले उसके मैं लेक्चर्स देखता था, कंसेप्ट क्लियर हो गए फिर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करता था मैं। और जो लास्ट डे होता था, या मान लो एग्जाम से पहले, अब जो लास्ट पे होता था, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, अब लास्ट पे बची है बायोलॉजी। तो बायोलॉजी में एंडिंग में सबसे मैं एक काम करता था कि एनसीईआरटी पढ़ लेता था, एटलीस्ट एक रीडिंग तो दे देता था एग्जाम से पहले। और क्योंकि फोर्टनाइटली टेस्ट है, सिलेबस कम होता था, तो चांसेस थे कि मॉड्यूल से भी वो कुछ क्वेश्चन पूछ लेते थे, तो एक दो बार मॉड्यूल भी मैं पढ़ लेता था। तो सीक्वेंस प्रिपरेशन का था फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, और पेपर अटेम्प्ट करने का तरीका उल्टा होता था फिर biology, chemistry and physics. If you do this much you are good to go. Next question है इलिया का, I am giving tests, तो चैप्टर वाइज चल रहे हैं, स्कोर बस 500 आ रहा है, एनालिसिस कैसे करनी है, स्कोर कैसे बढ़ेगा, प्रोडक्टिव कैसे मैं अपना दिन बनाऊँ, 12 से 13 घंटा मैं पढ़ती हूँ। तो यार अगर आप 12 से 13 घंटे पढ़ रहे हैं एंड स्कोर अराउंड 500 आ रहा है, तो कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रही है, क्योंकि इतना एफर्ट तुम दे रहे हो तो डेफिनेटली स्कोर आना चाहिए। अब अगर नहीं आ रहा है तो देखो गड़बड़ कहाँ पे हो रही है। क्या तुम 12 से 13 घंटे एट अ स्ट्रेच पढ़ रहे हो, जिसमें बीच में नींद भी आ रही होती है, बीच में हम रीले भी स्क्रॉल कर रहे होते हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो इसको बदलना है। कैसे बदल सकते हैं? जितना भी आप दिन में पढ़ते हो उसको स्लॉट्स में तोड़ दो। 3 घंटे से ज़्यादा एट अ स्ट्रेच नहीं बैठना है। उठो, 5 मिनट थोड़ा चलो, एक रूम से दूसरे रूम में जाओ, पानी पियो, कहीं और जाओ, बट उस ब्रेक में रील्स मत देखना, शॉर्ट्स मत देखने लग जाना, उनसे तुम्हें डोपामीन स्पाइक मिलेगा, किताबों से कोई स्पाइक नहीं मिलेगा। और जब तुम उस स्पाइक के बाद किताबें खोलोगे डोपामीन नहीं मिलेगा, तुम नहीं पढ़ोगे, फिर वो ब्रेक ही तुम्हारा आगे तक चलता जाएगा।
तो स्लॉट्स में प्रिपरेशन करनी है, जस्ट मेक श्योर कि तुम्हारा पूरा फोकस है उस टाइम पर जब तुम पढ़ रहे हो, and practice more and more, तो डेफिनेटली स्कोर इंप्रूव हो जाएगा। एनालिसिस कैसे करनी है, टेस्ट तुमने दिया है, मार्क्स कम आए हैं, तो जो क्वेश्चंस तुमने छोड़े हैं, जो क्वेश्चंस गलत हुए, उन्हीं के सॉल्यूशंस ढूंढने हैं। This is the best way to do analysis, ताकि उस पैटर्न पे क्वेश्चन दोबारा आए तो वो गलत ना हो हमसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, score 306 in mock test last week, marks 372 से 306 पे आ गए, तो क्या मैं नीट में सेलेक्ट हो जाऊंगी? नहीं। क्या कर रहा है तो भाई बहन। क्वेश्चन है शाकिर का, how to uplift score from 580 से 650 प्लस इन आकाश के टेस्ट। स्कोर इंप्रूव कैसे करें? 600 प्लस, 650 प्लस अगर जाना है, तुम्हारे कंसेप्ट्स अच्छे से क्लियर होने चाहिए, एनफ प्रैक्टिस होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा रिविजन्स तुमने किए होने चाहिए, एंड टेस्ट के एनालिसिस, ताकि इस टेस्ट में जितने मार्क्स है अगले में इससे ज़्यादा हो, तो डेफिनेटली स्कोर इंप्रूव हो जाएगा। Then next Naveed, how to deal with NCERT examples, exercise questions for physics and chemistry. NCERT example से कैसे डील करें दोस्त? या तो तू अभी एनसीईआरटी के एग्जांपल से डील कर ले, या फिर एग्जाम में वो एग्जांपल्स तुझसे डील करेंगे। सारी एग्जांपल्स इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उनका कॉमन नेम है और कुछ लिखा है, डायग्राम है, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, याद करना है। तुम अपने निमोनिक्स बना लो, तुम कुछ ट्रिक्स यूज़ कर लो, बट एग्जाम्पल्स याद करनी है। फिजिक्स केमिस्ट्री के एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करने चाहिए या नहीं? फिजिक्स में तो I don't think कि इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना। अगर तुमने सब कुछ ही कर लिया, अब तुम सोच रहे हो कि क्या करूं, तो एक बार just go through these, but priority नहीं है कि सबसे पहले वही करना है। फिजिक्स में तुम्हारे जो क्वेश्चंस होंगे एनसीईआरटी के, कैलकुलेशन में तुम्हें उलझा देंगे, तो ठीक है, अगर तुम स्किप कर रहे हो तो it's okay. Chemistry में इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक क्वेश्चंस एक बार देख के जाना, they will help you. तो केमिस्ट्री के तुम कर सकते हो, फिजिक्स के नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन फील द नेचर, हम्म, तो क्वेश्चन क्या है कि जैसे जैसे टाइम पास होता है, क्या वैसे वैसे गोल पास होता है। Being a man having lot of issues regarding adolescent age, hormonal change, how to be the best in our zone. तो भाई बीइंग ए मैन नहीं, बीइंग ए बॉय, मैन बनेगा तो एडोलसेंट कहाँ रहेगी फिर एडोलसेंट एज। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेरे हिसाब से। तो एडोलसेंस में बहुत जगह तुम्हारा मन भटका हुआ रहता है। I think इस पर तो मैं सेपरेट वीडियो भी बना लूँगा, बट इन शॉर्ट सुनना चाहते हो तो हमेशा भाई तेरे पास दो चॉइसेस रहेंगी। अब देख, ऐसी एज है कि पेरेंट्स तेरे पीछे पीछे नहीं पड़े रहेंगे डंडा लेकर कि तुझे पढ़ना ही पढ़ना है। You will always have two choices, मुझे पढ़ाई करनी चाहिए या मेरा मन जो भटक रहा है बार बार, कभी रील्स की तरफ, कभी शॉर्ट्स की तरफ, कभी किसी लड़की लड़के की तरफ, दूसरी चीज़ों की तरफ। तो हमेशा तेरे पास चॉइस रहेगी कि तू ये वाला रास्ता चूज़ करेगा या ये वाला रास्ता चूज़ करेगा। अब वहाँ पर तुझे सेंसिबली सोचना पड़ेगा कि इस रास्ते से मैं किधर की तरफ जाऊँगा, या ये रास्ता अगर मैं इस रास्ते पर चल भी रहा था अभी तक तो मुझे क्या मिला, इस रास्ते पे अगर मैं चलूँ तो मुझे आगे क्या मिलेगा। इस तरीके अगर तुम सेंसिबली डिसीजन लेते हो तो होपफुली तुम सही रास्ते पर रहोगे। But there is a lot more to it, I hope it helps. कभी इस पर सेपरेट वीडियो बनाकर बात करेंगे। मिस्टर फैक्ट, क्या हम 7 मंथ में नीट क्लियर कर सकते?
जीरो से प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो क्या? डेफिनेटली क्लियर कर सकते हो, बट बहुत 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 पढ़ना पड़ेगा। अब जो बंदा दो साल से प्रिपरेशन कर रहा है डेडिकेशन के साथ, तो यू कांट एक्सपेक्ट कि तुम एक महीने में उसे पीछे छोड़ दोगे। डेफिनेटली उसके पास एक एक्स्ट्रा एज है, लेकिन अभी भी अगर तुम जागे हो तो अभी भी कोई देर नहीं हुई है। जी जान लगाकर पढ़ना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, लेकिन अगर तुम सात महीने डेली पढ़ते हो तो डेफिनेटली क्रैक कर सकते हो। Next Uwais, question practice versus theory, which is important? तो उवैस, तू खाना खाता है कि पानी पीता है? दोनों करता है ना, तो दोनों इंपॉर्टेंट है। थ्योरी नहीं पढ़ेगा तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे, और थ्योरी पढ़ के क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया तो क्या किया? <laughs> मंजिल को बुला कर जिया तो क्या जिया।
मंजिल को भुला कर जिया तो क्या जिया।
थ्योरी इसीलिए पढ़ रहे हैं ताकि क्वेश्चन सॉल्व हो। दोनों इंपॉर्टेंट है, है ना, दोनों पे फोकस करेंगे। Can we get hold on a particular chapter of physics by practicing ample number of questions or we have to do anything else? Physics में थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को टैकल कैसे करें? फिजिक्स में होल्ड कैसे आएगा? स्टेप नंबर वन, तुम्हारे कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। स्टेप नंबर टू, प्रैक्टिस करो जितना कर सकते हो। थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करना है? तो यार यस, फिजिक्स में लेटली थ्योरेटिकल क्वेश्चंस कुछ कुछ पूछे जा रहे हैं, उनके लिए तो तुम क्या कर सकते हो? देखो फिजिक्स में एंड में समरी होती है एनसीईआरटी में और एक पॉइंट्स टू पॉन्डर वाला टेबल होता है, एटलीस्ट वो तो कर ही लो, और बाद में फिर जब तुम्हारा पूरा सिलेबस हो जाएगा एक बार एनसीईआरटी ऊपर ऊपर से पढ़ लेना। बट अभी अगर तुम अलेवंथ में हो या ट्वेल्थ में हो तो अभी एनसीईआरटी मत पढ़ लेना अगर तुम्हारी क्वेश्चन प्रैक्टिस ही सफिशिएंट नहीं है। Just summary and points to ponder वाला table. Okay, deal when we are not able to solve problems in physics, how to cope up with that and score डेढ़ सौ plus in fortnightly test. Physics से डरना नहीं है, फिजिक्स के कंसेप्ट्स क्लियर रखने हैं, उसके बाद सॉल्व इलस्ट्रेशंस देखनी है, उसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन प्रैक्टिस हो रहे तो वेल एंड गुड, नहीं हो रहे तो उनमें गोला लगाओ, उस गोले को फिर सॉल्यूशन ढूंढो उसका, चाहे टीचर के पास जाओ चाहे ऑनलाइन ढूंढो, वो सोल्यूशन मिलेगा तुम्हें नए कंसेप्ट पता चलेंगे, ताकि सेम पैटर्न का क्वेश्चन आएगा तुम गलत नहीं करोगे। बहुत से वीडियोस में मैं कह चुका हूँ, बट स्टिल यही क्वेश्चन आते हैं कि फिजिक्स में दिक्कत हो रही है, फिजिक्स में दिक्कत हो रही है। तो बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी है, कंसेप्ट समझने के बाद स्कोर इंप्रूव होगा। Practice more and more. Then champion eighteen ने पूछा है, I want to go to AIIMS B, help me by guiding and giving tips to save time and score more. तो दोस्त मेरा पूरा चैनल पड़ा है, इसमें मोस्टली प्रिपरेशन के रिलेटेड ही वीडियोस हैं। तो जो कोई कंसेप्ट पढ़ना है, बायोलॉजी का कोई चैप्टर पढ़ना है वो भी अपलोडेड है, स्ट्रेटेजी वीडियोस भी अपलोडेड है, किस चीज़ में क्या करना है। इसके सिवा तुम्हारा कोई डाउट है, कोई इशू है, कोई क्वेरी है तो बताओ यार नीचे कमेंट्स में। I will try to answer to all of your questions. सबसे ज़्यादा जो मेरे चैनल पे कमेंट्स आए हैं तो वो कुछ ऐसे हैं, this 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 one this one and this, और भी बहुत सारे हैं। तो इसका मैं क्या कहूँ, इसका कुछ भी नहीं है। तो सबकतुल्ला सबकतुल्ला ने क्वेश्चन पूछा है, gf है आपकी, प्लीज़ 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 रिप्लाई। हम्म, नहीं नहीं है। ओके, तो यार यही था आज का QnA. आई होप तुम्हें अपने सवालों के जवाब मिल गए होंगे। इनकेस अगर तुम्हें अपना आंसर नहीं मिला है या और कोई क्वेश्चन है नीचे कमेंट्स में बताओ यार, हम उसके जवाब देंगे। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही। I will see you in the next one. Take care, bye.